देखे यह 6 नंबर का है गड़िती आगमन से एक सवाल 6 नंबर का आता ही है इसलिए इसको अच्छेस बना लेना है तो आपके नियम को समझ लीजी इसे इसे रिलेटेट सवाल बना कर देख लेना देखे इस प्रकाल लिखा रहे है कि इसको सीध्ध करना रहेगा तो क्या करना कि इस में एक बार एन बराबर एक ले लेते है क्या करना है लिख थी होगया एन के जाए क्या लिखेंगे एक माइन चाहिए, तो RHS क्या है? एक बटा दो है, देखिए, N, N के जग़े एक लिखना है, फिर है 3, N के जग़े क्या लिखना है? 1 माइनस एक, यहाँ पर रखना है, जहाँ N है, उसको जग़े एक, तो कितना हो गया? एक बटे दो, एक का तो एक ही हो जाएगा, यह कितना हो जाएगा 3 एकम 3 माइनस 1 तो यह हो गया 1 बटा 2 तीन में से गया 2 दो और 2 कड़ यह कितना बचा 1 दखें दुनों में 1 और 1 आगे तो इसलिए क्या हो जाएगा एक जासी है इसलिए एन बराबर एक के लिए दिया गया कथन सत्ते है इस पर कलीग देना है एन बराबर एक के लिए दिया गया कथन सत्ते है old इसी बनाने है, सब में ऐसी करना है, दिया गया कथन सत्य है, न बराबर एक लेना है, सब में, दूसरा हम क्या करना है, न बराबर एम लेना है, मालो हम न बराबर क्या लेते हैं, अब एम, न बराबर एम के लिए, बिए गया कथन सत्य है ऐसे लिख देना n बराबर m के लिए दिया गया कथन सत्य है इसे पहले से लिख देना अब डाक्ट इसको क्या करना है सीधा ऐसे करके आप इसको लिख सकते है P M equal करके, क्या करना है, जो प्रस ने उसी को लिखना है, जो प्रस ने उसी को लिखना है, बस जहाँ N है उसके जगा M लिख देना, तो यह 3 M minus 2 हो जाएगा, 1 by 2 M, 3 M minus 1, मतलब प्रस नो को लिखना है, बस, 1 plus, इस परकार, 1 plus 4 plus 7 plus dot dot dot, यह plus हो जाएगा, यहाँ पर जो है न, यह 3 M minus 2 है, उसको क्या लिखना है, 3 M minus 2 लिखना है, बराबर, N के जगा M बस लिखा हो, यहाँ भी N के जगा M लिखना है, तो 1 by 2 M, 3 M minus 1, 1 by 2 M, 3 M, 3 M minus 1, इस परकार, प्रस लिखना है, सिंपल जाए N के जगा M बस लिखना है, हो गया, अब एक बाल लेना है, N बराबर, M plus 1, यह इसका नियाम है, घ्रभिए क्या लेना है, M plus 1, यहाँ पर आपको थोड़र रफकार्या करना पड़ेगा, N बराबर, M plus 1, इसमें आपको क्या करना है, यहाँ प आपको n के जगह m प्लस 1 लिखना है, तो 3 हो गया, n के जगह क्या लिखेंगे, m प्लस 1, माइनस 2, तो हल करेंगे 3 और m का 3m हो जाएगा, 3 माइनस 2, तो 3m हो गया, 3 में दो गया, 1, यह जो आया है ना, इसी को दोनों पक्षों में जोडते हैं, इसको सम में आपको ध्यान और हल करने की बात जो भी आएगा, उसको दोनों पक्षों में जोडते हैं, clear हुआ? तो हमको क्या करने है, 3m प्लस 1 दोनों पक्षों में जोडने परते हैं, इस प्रकार यहाँ पर लिखना है, तो सबस्पहले आप इसको लिख लीजिएगा, प्रस्ण को, यह प्रस्ण को ह लिख लीजिए, इसी को लिख लीजिए, 1 by 2m, 3m माइनस 1, अब क्या करना है, जो बताया था, 3m प्लस 1 उसको दोनों पक्षों में जोडने पर, तो इसको पूरा प्रस्ण को वैसी लिख लीजिए, यह पूरा वैसी चाप दिना बस इसको जोडना बस है, कैसे होगा, 1 प्ल से 1, यह क्या था, 3m माइनस 2, अब इसी में प्लस करना है, किसको 3m प्लस 1 को, यह, इसको भी वैसी लिख देना है, 1 by 2m, 3m माइनस 1, अब इसमें किसको प्लस करना है, 3m प्लस 1 को, अब आगे क्या करना है, इधार को हल नहीं करना है, आपको यह राइट हेंड साइड को हल क करना है अब हल करते हैं कि देखे इसको लेकर हल करना है इसी को मैं यहां लिख दिया है यहां पर लिखाँ उसीच को अब इसको हल करेंगे देखिए एक बटा दो हो गया एम का इसमें गुड़ा कर दीना तो क्या हो जाएगा 3m स्क्वेर हो जाएगा एम क्या हो जाएगा ए प्ल्स क्या हो गया 3m एप्लस वन है यह जो डो है इसका इथर गुड़ा हो जाएगा आज से 2 एंधे का इसका इसका प्रकार गुड़ा करेंगे तब यहां पर आपको क्या लगाना पड़ेगा बड़ा कोश्टक लगाना पड़ेगा यहां से कोश्टक खटा दीजिए यह देखिए एम को गुड़ा इसमें तो 3m स्क्वेर एम अब इस दो को गुड़ा इसमें कर दिया 2 तीया 6m और 2 एक अम 2 यहां बड़ा कोश्टक लगा देना अब देखिए यह क्या हो गया एक बटा 2 हो गया अब यहां देखिए यह 3m स्क्वेर हो गया यह देखिए यह प्लस है और यह माइनस है तो 6 और यहां एक रहता 6 में से एक गया 5m 6 बड़ा इसलिए क्या होगा प्लस और यह क्या हो गया 2 संख्या लेना है जिसको गुड़ा करने में 6 और जॉड़ने में 5 तो गुड़ा किसको किसको होगा पहला विधी, simple सा, तो यह क्या होगा, 3 M इसमें common निकलेगा, क्या बचेगा, M plus 1, 3 एकाम, 3 M, और यहां 3 M, और M का गुड़ा करेंगे, 3 M इसकवर होगा, 3 एकाम, 3 M, इसमें common क्या निकलेगा, 2, तो यहां पर M बचा, और यहां कुछ नहीं है, तो 1, 2 और M का 2 M, 2 एकाम, 2, अब जैसे कौन-कौन है, M plus 1, M plus 1 एक जैसे है, तो इसको एक बार लिखते हैं, ति हो जाएगा, 1 बचे 2, M plus 1 को किते बार, एक बार, क्या बचा इसमें, 3 M plus 2, अब देखिए हो गया, 1 बचे 2, M plus 1 को कुछ नहीं करना है, यह 3 M को रहने दीजिए, अब इसको क्या करना है, आपक क्यों किया, ऐसा बतार, यहां से क्या करना, देखिए, 3 common निकालेंगे, 3 common निकालेंगे, तो क्या बच जाएगा, इसमें, M plus 1, इतना बचेगा, और इसको आद यह क्या हो गया, minus 1, 3 M, और 3 एकम, 3, यहां से M plus 1 पहले से है, यह 1 बचा, 2, clear है, इसको कुछ नहीं किये, 3 common न बन गया, हमने क्या माना था, यह 1 बचा, 2 हो गया, M plus 1 बराबर क्या माना था, N, और यह 3 हो गया, M plus 1 बराबर क्या माना था, N minus 1, यही हमको क्या करना था, सीध्ध करना था, तो लाश्टम लिग देना, अता N बराबर N plus 1 के लिए, N बराबर N plus 1 के लिए दिया गया कथन, के लिए दियागय कथन सथे है तो लास्ण भम यह प्लीक सकते हैं यह क्या है सभी धन पूर्ण आंग आंग पा लों के लिए सक्थ्या है इस प्रोसे आपको क्या करना है दोराना है बस इसी प्रोसे से बाकि अब सभी सवालाव बना सकते हैं देखिए इनस वालो को आप इसी प्रकार बना सकते।